हाय फ्रेंड्स, स्वागत हमारे YouTube channel cook with Pari में आपका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन। और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ यूपी स्टाइल चोखा रेसिपी। जो चोखा रेसिपी जो आलू से आज हम बनाएँगे, जो सिंपल तो बहुत है लेकिन खाने में बहुत स्वादिष्ट है। आप इसको किसी भी चीज़ के साथ खाएँ, रोटी, दाल चावल या कभी भी आप इसको किसी भी टाइम बना के खाएँ, बहुत टेस्टी लगती है। दोस्तों अगर अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली रेसिपी का वीडियो आप तक आसानी से पहुंचे। तो चलिए देखिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो ये देखिए मैंने आलू लिया है, आलू हमारा 250 ग्राम है। इसको मैंने बॉयल करके छील करके रेडी कर लिया है। और ये देखिए एक प्याज मैंने बड़ी कट करके रेडी कर लिया है और लहसुन और हरी मिर्च मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको भी मैंने कूट के रेडी कर लिया है। और दो इंच अदरक का टुकड़ा उसको बारीक कट कर लिया है। एक दो टमाटर हैं, टमाटर को भी मैंने बारीक कट कर लिया है। और हरा धनिया, हरा धनिया को मैंने बारीक कट कर लिया है। और ये देखिए मैंने बाउल लिया, बाउल में अब हम सबसे पहले आलू डालेंगे और आलू को हम चम्मच की सहायता से मैश कर लेते हैं इस तरीके से। आलू हमारा मैश हो चुका है और अब हम इसमें तीन बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल हम सरसों का लेंगे, सरसों के ऑयल से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो अब हम मिक्स कर लेते हैं इसको, ये देखिए इस तरीके से। और ऑयल हमारा मिक्स हो चुका है अच्छे से आलू में, ये देखिए। और अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं स्वादानुसार नमक, स्वादानुसार लाल मिर्च और उसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देते हैं अदरक जो हमने बारीक कट कर लिया था, और लहसुन हरा मिर्च का कुटा हुआ पेस्ट। और उसके साथ ही हम इसको इसमें ऐड कर लेते हैं हम प्याज। और प्याज के साथ हम इसमें ऐड कर देते हैं टमाटर जो हमने बारीक कट कर लिया था। टमाटर के साथ हम इसमें ऐड कर देते हैं हरा धनिया। और ये देखिए दोस्तों बहुत अच्छा कलर आ रहा है। दोस्तों जितना अच्छा कलर आ रहा है उससे ज़्यादा कहीं खाने में भी टेस्टी है। तो अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। दोस्तों आलू का भरता यूपी का बहुत फेमस डिश है और इसे आप दाल चावल के साथ खाएं बहुत टेस्टी लगता है। तो ये देखिए भरता हमारा बनके रेडी हो चुका है, आलू का चोखा। और दोस्तों अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। हमारा वीडियो कैसा लगता है प्लीज़ हमको कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you, thank you for watching. तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।